पीम मम्ता से नहीं समल रहा बंगाल बाड़ की रिस्तिती पर पीम पर फोड़ा ठीक रहा मम्ता ने कहा किन सरकार फंड जारी नहीं कर रही है मम्ता का बड़ा रोप अगर मैं पीम को पत्र लिखूं तो जवाब नहीं देंगे बड़ी कबर सामने आ रही है पश्चिम मंगाल में और खास तोर पर उत्तर मंगाल में दर्श को बाड़ की इस्तिती भयावा है अब बाड़ की इस्तिती पर कभी जारखंट से पानी छोड़ा जा रहा है अब नेपाल पर फोरा ठीकरा ममताव एनर्जी ने और अब तो हद हो गई अब ममताव एनर्जी ने बाड़ की बेकाबू हालत पर जब खुद की सरकार बात नहीं सम्हाल पा रही है तो देश के प्रधानमंत्री पिये मोधी पर ठीकरा फोर दिया है बड़ी कबर इस वक्त की पशिम मंगाल की मुख्यमंत्री ममताव एनर्जी आज़ी कर मेडिकल कॉलेज में जो हुआ उससे घिरी उसके बाद ममताव एनर्जी वहाँ जुस तरीके से मेडिकल घोटाला हुआ स्वास घोटाला हुआ उससे घिरी और अब नेचुरल डिजास्टर घोटाले में भी घिर रही है फंड कहा गया लगातार सरकार नेचुरल डिजास्टर के लिए फंड जारी करती है तो ममता का अरोप है केंड सरकार फंड जारी नहीं कर रही है और ये पहली बार नहीं है जब बंगाल को फंड जारी किया गया हो लेकिन ना जाने किस चीज में वो फंड ममताव एनर्जी उप्योग करती है या रोहिंग्या को बसाने में करती है या बंगलादेशी को घुस पैट कराने में करती हैं न जाने क्या करती हैं लेकिन ममताब एनर्जी को बार से उत्तर बंगाल में छे लोग की जान चली गई कोई फिक्र इस बात की नहीं है आपको बता दे ममताब एनर्जी ने इसका पूरा विसलेशन करके एक प्रेस कॉंफर और सबसे बड़ी बात तो ये क्या दी कि मुझे दुख है इस बात का कि पीम मोदी को अगर मैं फोन करूं तो उनके मंतरी जवाब देंगे इस बात का मुझे खेद हैं और मुझे ये नहीं चाहिए मुझे चाहिए कि पीम मोदी मेरे बातों का एबं ताते मानुष्येर भुती बचो खुब खोती भाए चाशिक जोमी तेके शुरू करे शोश्ट्र तेके शुरू करे गवादी पर्षू तेके शुरू करे पान हानी तेके शुरू करे आमुन की आजक्यामी हरकाबानेर कथा उमने परी दिये छी, जेटा एते होई छिलू अपनेरा जानेन, मालबाजा दे। शुतुरां, सबस्ते ही कथा बोले, आमादेर पक्खुत्यके जाजा करोनियो, टोटाल एक्टार फ्लाड नियें, आड्मिनिस्ट्रेटिव रिव्यू मीटिंग होई छे, एबं आशाकुरी पुत्यके एटाय देख्बेन, एबं तारा देख्छे नर्लेडी, आरो देख्बे शरू, एक रो सेंट्राल गॉर्मेंट के बला हवे, जिये तो एटे न्याशनल हाइवे रांडारे परे, आज जिये जागागुलो धोस्ने मेचे विशेशकुरे सिखिम कनेक्टेट, एटा आर्मी के बला हवे, कार्ण ओई रास्तार ना थांगले, आर्मी पुक्के सिखिम इंट्रा डिसकनेक्टेट हो जाबे, आर्मा देल्लो केरा वाट्टी जाबे, ओटा आर्मी इस्या के काथा बुलते बला होज, सियेस काथा बुल्वेन, एई पर्जन्तो आजके आमार प्रेस कॉंफरेंस छिरो रिगारिंग फ्लाट, आपना जे शकुल के अनेक धुर्ण आशाकोरी एर बाईरे फ्लाट डिलेटेट कोईस्चिन कोत्ते परें, और उन्नोकोन कोईस्चिने रिप्लाई आजके में एकांतिके के बुना, ना, प्लीज आजके ना, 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 न, न, not that, एक्टा आमार काचे बेशी फर्स्ट प्रायरिटी, आमार काचे प्रायरिटी म आजके बिफोधे परें, तादेर पासे दारानो, काजी अनेक किछु अनेक बार बाला होई चु अनेक दीन बाला होई चे नो, तुन कोडे आरकोनो कोथा, आमी बोलते चाहे ना, प्लाट डिलेटेट किछु थाखलें बोलते परें, बाट आदर कोईस्चिन नो, जवाब more than 5 lakhs kushek water, they have released without our knowledge, so Vardaman, Virbhu, Midnapur, East West, Dhargampatli, Haora, Hubli, it was totally affected, and now because the release of 6 lakh kushek water from Nepal, Kosi river, now North Bengal is totally affected, and forakka there is no dredging, since 20 years, after the forakka water agreement, if the dredging is there, or what we say the desiltation, then they should have preserved, full laktushek water more, then the public should not, public should not have suffered. But our unfortunate part is, Bengali is always neglected, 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 deprived, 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 but whatever we can do, We are doing our best, from the state government side, and I thank you to all of you, and our common friends, who are helping the flood affected area people. Though our puja is coming, of course it is a big festival for Bengal, we want peace should be maintained everywhere, but in flood affected area, simultaneously, let the puja go on, the club will do it, and at the same time, and at the same time, our request should be to our people, and the common people, to be with the flood affected people, because that is our priority area. Thank you so much. You have written two letters to the Prime Minister, so did you get any response from them? Nothing. If I write a letter to Prime Minister, their State Minister will give me reply, and that is also not correct, I will be corrected, and again send this letter to Prime Minister. Only Bengal, they have not received flood relief fund, you have seen it, in the budget, and the chief secretary has been authorized, to take up the matter, with the central government. That railway is doing, so IRCON, IRCON is railway organization, so I will request the chief secretary to take up the matter with them, because they cannot block the water, flow of water. if I just don't know. それでは, PM Modi has minded, to be in the meantime, we have to issue some questions, and please remind them of my society. I have a partner at the job this message, being open to me, so I will speak. If I stay in camino, if I stay inき氏, my emp UNDI need to keep his letter at the head of wz certainly ages, to say that it is not right to leave me. Whether from the match that I preached, it was valid, I will return to PMODI, का नहीं आता है बता दे आपको फरक्का बेराज का रख रखाओ नहीं किया गया ये बड़ा अरोप ममता बिनरजी ने केंदर पर लगाए हैं कि फरक्का बेराज का रख रखाओ नहीं किया गया इसके साथ ममता बिनरजी ने ठीक राफोड़ा कि जारखंड में जो हुई बार कभी बाढ़ की मुद्दे पर ये तमाम बातों पर मम्ता बिनर्जी घिरती हुई नजर आ रही है आपको पता दें उन्होंने कहा केंसर का आपदाऊं से लड़ने में पश्चिम मंगाल को कोई मदद नहीं कर रही है उन्होंने कहा छे जाने गवाने वाले लोगों के प्रती मेरी समवेदना है हमने बिजली से मारे गए लोगों के परिवारों को पाँच लाख और तीन लाख की वित्य सहायता प्रदान की है नाव पलटने से प्रभावित परिवारों को दो लाख की सहायता प्रदान की है ममता ने कहा नेपाल द्वारा कोसी नदे में 6 लाख क्यूसे एक पानी छोड़े जाने के कारण हम हाई अलर्ट मोट पर हैं मैंने अपने अधिकारियों को रहत कारे में तेजी लाने और संकट में फसे लोगों को सभी आवश्यक सहायता प्रदान करने का निर्देश दे दिया है तो देखिए तमाम बाते ममता वेनरजी भले कहती नजर आ रही है लेकिन इसमें वैक्तिगत तोर पर ममता पीम मोधी पर ठीकरा फोड रही है और इसमें जमीनी सर पर धर्ट्र को कोई साथ चाहिए नहीं है बाड की हालत पिष्टे मंगाल में पहली बार बेकावू नहीं हुई है हर हाल हर साल का यह हाल है और ममता वेनरजी की एक आदत हो गई है एक मजबूरन हो गया है कि मम्ता बेनर जी केंडर पर सारे ठीकरे फोर्ट देती हैं पश्चिम मंगाल में मम्ता का स्तीफा मांगा जा रहा है मेडिकल कॉलेज में जो हुआ जो हत्या हुई जगन ने अपराद हुआ उसमें हिस्तीफा मांगा जा रहा है स्वास्त में बड़ा महिला मुख्य मंद्री के तौर पर यहीं है अभी ख्यारा आतीशी हो गई है लेकिन यहीं थी महिलाओं का ना कोई सम्मान किया ना कोई सुरक्षा की और यहीं वज़ा है कि मम्ताम इनर्जी अब बाड की सिती पर जबरदस तरीके से घिर गई है काई खतरनाक है सूबे को प् वावित लोगों से मिलने जुआ रही है लेकिन कहा ज़रा है कि उन्होंने जब फंड जारी नहीं किया तो किस बात की मायूसी जब मम्ता को मिले फंड में मम्ता ने वित्य सहायता नहीं की लोगों की तो मम्ता मेनरजी की इस नाम के लिए मुख्यमंत्री के पतपर है और यही वज़ा है कि मम्ता मेनरजी चोधरफी गिरी हुई है बताते आपको मम्ता मेनरजी से साफ कुछा जा रहा है कि जब केन सरकार फंड जारी करती है तो आपने अब तक फंड रिलीस क्यों नहीं किया पश्चिम बंगाल की इस्तिदी को नहीं पटने के लिए वहाँ की जनता किसकी आस देखी वहाँ की जनता की आगे क्या सहायता आप करेंगी और यहीं वज़ा है कह रही है ममतामेनरजी की सरकार यूदस्तर पर बाड़ से नहीं पट रही है मुख्य मंतरी ने सिली गुड़ी जाते समय कोलकाता में कहा उतर बंगाल बाड़ की चपेच में है कुछ बिहार जलपाई गुड़ी और अलीपूर दुआर जैसे जिले प्रभावित हुए है कोसी नदी के जलगराण शित्रों में भारी वारिश की कारण बिहार के कईस्थान और बंगाल के मालदा सभी प्रभावित हो जाएंगे तो यह पूरा ठीकरा मम्ता ने पीएम मोधी पर फोर दिया है आपकी क्या रहा है ऐसे तो केन सरकार की मंतरी कह रहे हैं मम्ता बेनरजी को इस्तीफा दे देना चाहिए आपकी जो भी रहा हो आप ज़रूर कॉमेंट के जरीए मैं बताइए शुक्रिया